हेलो दोस्तों, आपके अपने मरुद्रा यूट्यूब क्लास पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जो आज हम टेस्ट सीरीज लेकर आए, जो प्रैक्टिस सेट लेकर आए, आपके 120 के लगभग आपके यहाँ पर क्वेश्चन है और ये आपके क्वेश्चन है वो आपके है संत संप्रदाय और लोक देवता क्वेश्चन है। और दोस्तों 100 परसेंट एक क्वेश्चन है आपके, 99 परसेंट इसी में से आएगा, आपका एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। आपके 121 क्वेश्चन है और एक ही वीडियो के माध्यम से आपको पूरे क्वेश्चन यहाँ पर सोल्व करवा दूंगा। दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, क्योंकि हर एग्जाम की दृष्टि से ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों चलते हैं हम यहाँ पर पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर, वैष्णोई संप्रदाय का धर्म ग्रंथ है। पहला रामायण, दूसरा महाभारत, तीसरा पुराण, चौथा जम्ब सागर। तो दोस्तों इसका जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप कि विश्नोई संप्रदाय का धर्म ग्रंथ कौन सा है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा हमारा कौन सा हो जाएगा, जम्ब सागर। और विश्नोई संप्रदाय रहते हैं कितने नियमों का पालन करते हैं, आप खुद याद रख लेना। यहाँ पर 20 प्लस 9 मतलब 29, 20 और 9 मतलब 29 नियमों का इनके द्वारा पालन किया जाता है। अगला क्वेश्चन आपका, जाम्भोजी जिन्होंने विश्व विश्नोई पंथ का परिवर्तन किया किसके अवतार माने जाते हैं। यहाँ पर बोला गया है कि जो कि जाम्भोजी है उनको किसका अवतार माना गया है। पहला भगवान इंद्र का, दूसरा है भगवान शिव का, तीसरा है भगवान विष्णु का, चौथा है किसी का नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा किसका अवतार माना गया है जाम्भोजी को। दोस्तों जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। जाम्भोजी को जो अवतार माना गया है वो माना गया है भगवान विष्णु का। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका, विश्नोई पंथ की मान्यता है हरे वृक्ष नहीं काटना चाहिए, सदैव शालीनता व संतोष का पालन करना चाहिए, अपमान सहकर भी धर्म के मार्ग पर चलना चाहिए, चौथा है उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसमें इन नियमों का बताया गया है, तो कौन कौन से नियम मतलब विश्नोई पंथ की मान्यता है। तो दोस्तों जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका यहाँ पर चौथा, हरे वृक्ष नहीं काटना चाहिए, सदैव शालीनता व संतोष का पालन करना चाहिए, अपमान सहकर भी धर्म के मार्ग पर चलना चाहिए। अगला क्वेश्चन आपका, संत जामोजी शिष्य थे। संत जामोजी किसके शिष्य थे? पहले गुरु गोरखनाथ जी के, दूसरे चरणदास जी के, तीसरे संत धन्ना जी के, चौथे है मीराबाई के। तो दोस्तों इसका जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। संत जामोजी किसके शिष्य थे? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा संत जामोजी गुरु गोरखनाथ जी के शिष्य थे। किसके थे? गुरु गोरखनाथ जी के। और जितने भी मतलब ये संत रहते हैं या लोक देवता रहते हैं ना, उसमें से मतलब आप मान लो 60 से 70 परसेंट जो लोक देवता रहते हैं किसके शिष्य थे या संत या लोक देवता थे, वो मतलब गुरु गोरखनाथ जी के शिष्य थे ये। ठीक है, अगला है, बाबा रामदेव को किसका अवतार माना जाता है? पहला बलराम जी का, दूसरा श्री कृष्ण जी का, तीसरा बलराम श्री कृष्ण दोनों का, चौथा है उपरोक्त में से किसी का नहीं। तो दोस्तों इसका जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। बाबा रामदेव को किसका अवतार माना जाता है? तो बाबा रामदेव को माना जाता है, वो माना जाता है आपका भगवान श्री कृष्ण का अवतार माना जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, बाबा रामदेव को किसका अवतार माना जाता है? ये हमने कर ही लिया है। अगला क्वेश्चन आपका, राम द्वारा संबंधित है। राम द्वारा किससे संबंधित है? पहला राम स्नेही संप्रदाय के प्रार्थना स्थल से, दूसरे दादूपंथी संप्रदाय के प्रार्थना स्थल से, तीसरा है तेरापंथी संप्रदाय के प्रार्थना स्थल से, चौथा है उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका आंसर दीजिए आप, राम द्वारा किससे संबंधित है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, राम द्वारा जो संबंधित है वो किससे है? राम स्नेही संप्रदाय के प्रार्थना स्थल से राम द्वारा संबंधित है। यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर सुमेलित करना है कि संत महापुरुष को उनके संप्रदाय या प्रवर्तक के साथ में आपको यहाँ पर सुमेलित करना है। तो दोस्तों जल्दी से बता दीजिए आप कौन सा किसके साथ सुमेलित हो रहा है, या आपको ऑप्शन बता देता हूँ दोस्तों, जल्दी से आंसर दीजिए आप। तो दोस्तों अब इसका राइट आंसर देख लेते हैं हम। यहाँ पर हमें सुमेलित करना था, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा आपका यहाँ पर पहला हो जाएगा। मतलब यहाँ पर सभी सुमेलित है, मतलब दयानंद सरस्वती का जो संप्रदाय थे वो आर्य समाज से संबंधित थे, स्वामी विवेकानंद जी रामकृष्ण मिशन से संबंधित थे, जाम्भोजी थे विश्नोई संप्रदाय से संबंधित थे, रामचरण जी थे राम स्नेही संप्रदाय से संबंधित थे और दादू दयाल जी दादू पंथ से संबंधित थे। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, गौड़ीय संप्रदाय के संस्थापक थे। पहले दादू दयाल जी, दूसरे जसनाथ जी, तीसरे जाम्भोजी, चौथे है गौरांग महाप्रभु। तो दोस्तों जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप, गौड़ीय संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों गौड़ीय संप्रदाय के संस्थापक कौन थे, जल्दी से जल्दी आंसर दीजिए दोस्तों, ज़्यादा टाइम नहीं हमारे पास। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, गौड़ीय संप्रदाय के जो संस्थापक थे वो थे हमारे गौरांग महाप्रभु। कौन थे? गौरांग महाप्रभु जी थे। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख गद्दी किस स्थान पर है? पहला है किशनगढ़ अजमेर में, दूसरे गलताजी में, तीसरे नारायणा जयपुर में, चौथे है नाथ द्वारा में। जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। दोस्तों निम्बार्क समुदाय की प्रमुख गद्दी किस स्थान पर है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा आपके यहाँ पर पहला हो जाएगा किशनगढ़ अजमेर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है आपका, नाथ संप्रदाय की प्रमुख गद्दी किस स्थान पर है? पहला है उदयपुर में, दूसरा जोधपुर में, तीसरे नारायणा में, चौथा है नाथ द्वारा में। तो दोस्तों जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप इसका, नाथ संप्रदाय की प्रमुख गद्दी किस स्थान पर है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, दूसरा हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, नाथ समुदाय की प्रमुख गद्दी कहाँ पर स्थित है? वो जोधपुर में स्थित है। और दोस्तों निम्बार्क समुदाय की प्रमुख गद्दी मैंने आपको क्या बताया था, वो दोस्तों निम्बार्क समुदाय की जो गद्दी है आपकी कहाँ पर है? किशनगढ़ अजमेर में, एकदम सही है। नाथ संप्रदाय की कहाँ पर है? आपको अभी बता दिया मैंने, तो वो कहाँ पर स्थित है नाथ संप्रदाय की? वो आपके जोधपुर में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आप, रामानुज संप्रदाय की प्रमुख गद्दी किस स्थान पर है? दोस्तों पहला ऑप्शन है आपके नारायणा जयपुर में, दूसरा किशनगढ़ अजमेर में, तीसरा गलताजी जयपुर में, चौथा है आपके नाथ द्वारा में। तो दोस्तों इसका जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप, रामानुज संप्रदाय की प्रमुख गद्दी किस स्थान पर स्थित है? जल्दी से राइट आंसर दीजिए दोस्तों। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, रामानुज संप्रदाय की प्रमुख गद्दी स्थित है वो है आपके गलताजी जयपुर में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, और गलताजी जयपुर में स्थित है। अगला है आपका, नागा और निहंग नामक दो शाखाएं किस संप्रदाय की राजस्थान में मिलती है? पहला है यहाँ पर वैष्णव संप्रदाय की, दूसरा रामानुज संप्रदाय की, तीसरा निम्बार्क संप्रदाय की, चौथा है आपका दादू पंथी संप्रदाय की। तो दोस्तों इसका जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप कि नागा और निहंग कहाँ पर मिलती है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अपना हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका दादू पंथी। कौन सा हो जाएगा दोस्तों? दादू पंथी, एकदम राइट आंसर हो जाएगा। अगला है ऑप्शन आपका, वैष्णव संप्रदाय की दो मुख्य गद्दियां राजस्थान में है। पहली नाथद्वारा कोटा, दूसरा शाहपुरा जयपुर, तीसरा कोटा जयपुर, चौथा है आपका बांसवाड़ा उदयपुर। तो दोस्तों इसका जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप, वैष्णव संप्रदाय की दो मुख्य गद्दियां राजस्थान में कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका नाथद्वारा कोटा में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, रामचरण जी महाराज का पूर्व नाम था। पहला राम किशन, दूसरा राधा किशन, तीसरा राधा कृष्ण, चौथा रामचंद्र। तो दोस्तों जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप, रामचरण जी महाराज का पूर्व नाम क्या था? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका पहला हो जाएगा रामचरण जी महाराज का पूर्व नाम क्या था? रामकिशन जी था, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, एक राठौड़ सरदार ने राजस्थान में सर्वप्रथम ऊंट का प्रयोग किया और गोरक्षा भी की, वह था। पहला रामदेव जी, दूसरे गोगा जी, तीसरे पापू जी, चौथे मल्लीनाथ जी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा वो हो जाएगा आपका तीसरा। कौन थे वो? पापू जी थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, जनसाती पंथ के प्रवर्तक संत जसनाथ जी के बारे में कौन सा कथन सत्य है? पहला, जसनाथ जी का संबंध पंद्रह सौ उनचालीस की कार्तिक शुक्ला एकादशी को बीकानेर के एक गांव में हुआ था। दूसरा, उन्होंने गोरखनाथ को अपना गुरु माना। तीसरा है जसनाथ जी आजन्म ब्रह्मचारी थे। चौथा है उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका यहाँ पर उपरोक्त सभी यहाँ पर सही है। जसनाथ पंथ के प्रवर्तक संत जन जसनाथ जी के बारे में, जसनाथ जी का जन्म पंद्रह सौ उनचालीस को कार्तिक शुक्ल एकादशी को बीकानेर के गांव में हुआ था। उन्हें गोरखनाथ जी को अपना गुरु माना था और वो उसके अलावा वो जसनाथ जी आज जन्म ब्रह्मचारी रहे।
अगला क्वेश्चन आपका, संत धन्नोजी जिन्होंने राजस्थान में धार्मिक आंदोलन में बड़ा योगदान किया था, किसके शिष्य थे? पहले संत जामोजी के, दूसरे संत पीपाजी के, उसके अलावा यहाँ पर तीसरा है आपका रामानंद जी के, चौथे है जसनाथ जी के। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा संत धन्नो जी जिन्होंने राजस्थान में धार्मिक आंदोलन में बड़ा योगदान किया था, किसके शिष्य थे वो? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा हमारा तीसरा हो जाएगा रामानंद जी के शिष्य थे। अगला क्वेश्चन है आपके रामानंद के शिष्य थे, यहाँ पर बोला गया है कि रामानंद के शिष्य कौन थे दोस्तों? तो दोस्तों यहाँ पर तो दोस्तों यहाँ पर पहला ऑप्शन है आपका सीकर के अग्रवास रेवासा, दूसरे आमेर जयपुर के पेहारी स्वामी, तीसरा है गलता जयपुर के किलेदार, चौथा है उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका रामानंद जी के शिष्य कौन थे? तो दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा उपरोक्त सभी। सीकर के अग्रदास रेवासा भी इनके शिष्य थे, आमेर जयपुर के बिहारी स्वामी भी इनके शिष्य थे, गलता जयपुर के किलेदार जी भी इनके शिष्य थे। अगला क्वेश्चन आपका, संत धन्ना जी का जन्म हुआ था पहला धुवन गांव टोंक में सन 1415 में, दूसरा कानोता जयपुर में सन 1409 में, तीसरा है शाहपुरा भीलवाड़ा में सन 1400 में, चौथा है आपका पीपासर नागौर में सन तेरह सौ निन्यानवे ईस्वी में। तो दोस्तों यहाँ पर संत धन्ना जी का जन्म कहाँ पर हुआ था, ऐसा यहाँ पर पूछा गया है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा संत धन्ना जी का जो जन्म हुआ था वो धुवन गांव टोंक में हुआ था, धुवन गांव में हुआ था। और धुवन गांव कहाँ पर है? टोंक में। और कौन से सन में हुआ था? ये 1415 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है आपका, ईश्वर की कृपा प्राप्त करने के लिए वल्लभ संप्रदाय के लोग प्रयुक्त करते हैं। पहला पुष्टि शब्द को, दूसरा तुष्टि शब्द को, तीसरा सृष्टि शब्द को, चौथा कृपा दृष्टि शब्द को। तो दोस्तों यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ईश्वर की कृपा प्राप्त करने के लिए जो वल्लभ संप्रदाय के लोग रहते हैं क्या करते हैं दोस्तों, वो किसको प्रयुक्त करते हैं? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपको पुष्टि शब्द को वो प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका नेक्स्ट, अघोरी के संबंध में आपको यहाँ पर सत्य बताना है। अघोरी जन, अघोरी जो लोग रहते हैं वो शमशान में रहने वाले लोग रहते हैं, जंगलों में घर बना करके रहते हैं, पेड़ों पर रहने वाले लोग हैं, चौथा उपरोक्त सभी। तो दोस्तों यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अघोरी लोग जो रहते हैं वो क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पर शमशान में रहने वाले लोग रहते हैं, ठीक है, और ये राख से स्नान करते हैं। अगला यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर सुमेलित करना है कि यहाँ पर पीठ कौन से स्थान पर है। वल्लभ संप्रदाय की पीठ कहाँ पर है, वल्लभ संप्रदाय की पांचवी तथा सातवीं पीठ कहाँ है, प्रथम पीठ मथुरेश जी कहाँ पर है, चतुर्थ पीठ गोकुल जी कहाँ है, द्वितीय पीठ विठल दास जी कहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पर आप ऑप्शन देख लो, ये आपके यहाँ पर है और इसके अलावा ये आंसर है। तो दोस्तों इसमें से आप जल्दी से राइट आंसर दीजिए दोस्तों, जल्दी से जल्दी राइट आंसर दीजिए दोस्तों, जल्दी से करना है आपको यहाँ पर, ठीक है दोस्तों, जल्दी से जल्दी राइट आंसर दीजिए क्योंकि आपको यहाँ पर मिलाने में भी टाइम लगेगा दोस्तों, तो जल्दी से आप इसका राइट आंसर दीजिए, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मैं आपको बता देता हूँ अब, यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर इसका राइट आंसर आपके पहला हो जाएगा, ठीक है। मतलब यहाँ पर क्या है वल्लभ संप्रदाय की छठी पीठ सूरत गुजरात में। इसी प्रकार से यहाँ पर क्या सारे सुमेलित थे, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर पहला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके आई पंथ के प्रवर्तक है। आई पंथ के प्रवर्तक कौन है? गोपाल जी, दूसरा जीजी देवी, तीसरी है रामनाथ जी, चौथे है भूतनाथ जी। तो यहाँ पर आई पंथ के प्रवर्तक कौन है? तो दोस्तों यहाँ पर 110वें का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा आई पंथ के जो प्रवर्तक है कौन है? वो आपके जीजी देवी। कौन है? जीजी देवी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर आपको सुमेलित करना है। क्या सुमेलित करना है आपको? यहाँ पर संप्रदाय को उनकी गद्दियों से करनी है कि संप्रदाय की गद्दी कहाँ पर है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं दादू, प्रणामी, वल्लभ संप्रदाय की, राम स्नेही संप्रदाय की। जल्दी से दोस्तों इसका राइट आंसर दीजिए आप। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, अब दोस्तों मैं राइट आंसर बता देता हूँ। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका पहला हो जाएगा। ठीक है, दादू पंथ आपके नारायणा में है। नारायणा कहाँ पर है? आपके जयपुर में स्थित है। प्रणामी जो संप्रदाय है वो आपके आदर्श नगर जयपुर में इसकी गद्दी है। वल्लभ संप्रदाय की गद्दी आपके नाथद्वारा में है और राम स्नेही संप्रदाय की जो गद्दी है वो आपके शाहपुरा भीलवाड़ा में स्थित है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके संत, यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपके संत लाल जी लालदास जी में जिन्होंने लालदासी संप्रदाय चलाया था कहाँ पर पैदा हुए थे? पहला है यहाँ पर बयाना में, दूसरा है आपका नगला भरतपुर में, तीसरा आपका धोली धूप अलवर में, चौथा है आपके शाहपुरा भीलवाड़ा में। तो दोस्तों इसका जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। तो संत लालदास जी मेव जिन्होंने लालदासी संप्रदाय चलाया था कहाँ पर पैदा हुए थे? आपके धोली धूप गांव अलवर में पैदा हुए थे। ठीक है, लालदासी संप्रदाय के मानने वाले अधिकतर लोग सामान्य कहाँ पर रहते हैं? ये क्वेश्चन आपको बताना है दोस्तों। पहला है अलवर भरतपुर में, दूसरा है जयपुर जोधपुर में, तीसरा आपके टोंक सिरोही में, चौथा है आपके कोटा बूंदी में। तो दोस्तों लालदासी संप्रदाय को मानने वाले अधिकतर लोग कहाँ पर पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं आपके अलवर और भरतपुर में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका बाबा रामदेव के बारे में आपको यहाँ पर सत्य कथन यहाँ पर बताना है आपको। पहला इनका जन्म बाड़मेर में हुआ था, दूसरा है वर्तमान में रूणीचा को ही रामदेवरा कहा जाता है, तीसरा है सामाजिक समरसता स्थापित करना बाबा रामदेव का सबसे प्रमुख उद्देश्य था, चौथा है उपरोक्त सभी। तो दोस्तों बाबा रामदेव के बारे में जो सत्य कथन है कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पर आपके इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा? उपरोक्त सभी यहाँ पर सत्य है। क्या है? उपरोक्त सभी सत्य है। इनका जन्म बाड़मेर में हुआ था, वर्तमान में रूणीचा को ही रामदेवरा कहा जाता है। तीसरा है सामाजिक समरसता स्थापित करने वाला बाबा रामदेव सबसे प्रमुख उद्देश्य था। तो दोस्तों आपका यहाँ पर देखो एक क्वेश्चन से आपके तीन आंसर यहाँ पर सोल्व हो गए हैं। अगला क्वेश्चन आपका एक तांत्रिक भैरव के साथ युद्ध किया था, मतलब तांत्रिक के तांत्रिक जो भैरव था उसके साथ किसमें किसने युद्ध किया था? पहले बाबा रामदेव ने, दूसरे तेजाजी ने, तीसरा पीपा जी ने, चौथा है किसी ने नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा आपके एक तांत्रिक भैरव राक्षस के साथ किसने युद्ध किया था? तो आपके किया था बाबा रामदेव जी ने वो युद्ध किया था। अगला क्वेश्चन आपका शैव मत से संबंधित राज परिवार था।
पहला है जयपुर, दूसरा उदयपुर, तीसरा जोधपुर, चौथा बीकानेर। तो दोस्तों इसका जल्दी से आप राइट आंसर दीजिए। शैव मत से संबंधित राज परिवार कौन सा था? तो दोस्तों अब इसका राइट आंसर बता देता हूं मैं। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा? उदयपुर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका, वल्लभ संप्रदाय की पांचवी एवं सातवीं पीठ गोकुल जी चंद्रमा जी कहाँ पर है? पहला कानोता जयपुर में, दूसरा कामा भरतपुर में, तीसरा शाहपुरा भीलवाड़ा में, चौथा बस्सी जयपुर में। तो दोस्तों वल्लभ संप्रदाय की जो पांचवी एवं सातवीं पीठ है गोकुल जी चंद्रमा जी कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा यहाँ पर दूसरा हो जाएगा कामा भरतपुर में। अगला क्वेश्चन है आपका, धर्म का सर्वमान्य अर्थ है। धर्म का यहाँ पर सर्वमान्य अर्थ पूछा गया है, जिसमें पहला ऑप्शन आपका जो धारण किया गया हो, दूसरा है आपका जो पापों से मुक्ति प्राप्त करें, तीसरा है आपका जो हमें दूसरों से श्रेष्ठ सिद्ध करे, चौथा है यहाँ पर उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा धर्म का सर्वमान्य अर्थ क्या है, जो धारण क्या होगा इसका जो एकदम एग्जैक्ट होगा वो हो जाएगा आपका जो धारण किया जाए उसको धर्म का सर्वमान्य अर्थ यहाँ पर कहा गया है। राजस्थान में धार्मिकता की प्रवृत्ति अपेक्षा करता दिख रही है, इसका कारण क्या है? लोगों का अंधविश्वासी होना, लोगों का कम शिक्षित होना, तीसरा है मंदिरों का अधिक होना, चौथा है राज्य की संस्कृति में धर्म का पुट होना। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दूसरे का क्या हो जाएगा हमारा, वो हो जाएगा दूसरे का राज्य की संस्कृति में ही धर्म का पुट हो जाना, इस कारण से यहाँ पर राजस्थान के लोगों में ज़्यादा धर्म की प्रवृत्ति यहाँ पर रही है। अगला क्वेश्चन आपका, राजस्थान में किस धर्म को मानने वाले लोग सबसे अधिक संख्या में पाए जाते हैं? पहला हिंदू धर्म को, दूसरा मुस्लिम धर्म को, तीसरा जैन धर्म को, चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान में किस धर्म को मानने वाले लोग सबसे अधिक पाए जाते हैं, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हिंदू धर्म को मानने वाले लोग यहाँ पर सर्वाधिक पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, हिंदू धर्म के पश्चात सर्वाधिक संख्या में कौन है? पहले बौद्ध धर्म, दूसरा मुस्लिम धर्म, तीसरा सिख धर्म, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों हिंदू धर्म के पश्चात जो सर्वाधिक धर्म वाले लोग पाए जाते हैं वो कौन पाए जाते हैं? वो मुस्लिम पाए जाते हैं। कौन पाए जाते हैं? मुस्लिम पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, गौड़ीय संप्रदाय के बारे में आपको यहाँ पर सत्य कथन बताना है। इसके प्रवर्तक गौरांग महाप्रभु थे। इसका राजस्थान की संस्कृति पर व्यापक प्रभाव पड़ा। जयपुर के राजा मानसिंह प्रथम अन्य नरेशों की श्रद्धा भी संप्रदाय में है। चौथा है उपरोक्त सभी। तो दोस्तों गौड़ीय संप्रदाय के बारे में सत्य क्या है यह आपको यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा पांचवें में, उपरोक्त सभी। मतलब इसके प्रवर्तक थे जो गौरांग महाप्रभु थे, इसका राजस्थान की संस्कृति में व्यापक प्रभाव पड़ा। जयपुर के राजा मानसिंह प्रथम अन्य नरेशों की श्रद्धा भी संप्रदाय में रही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके, राजस्थान में प्राचीन काल में किस धर्म का प्रचार प्रचार अधिक हुआ था? पहला जैन धर्म का, दूसरा मुस्लिम धर्म का, तीसरा वैदिक धर्म का, चौथा है उपयुक्त सभी का। तो दोस्तों राजस्थान में प्राचीन काल में किस धर्म का प्रचार प्रचार अधिक हुआ था? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा यहाँ पर? वैदिक धर्म का। राजस्थान में प्राचीन काल में वैदिक धर्म का प्रचार प्रसार सर्वाधिक हुआ था, ठीक है। सनातन धर्म कौन सा है? पहला जैन धर्म, दूसरा सिख धर्म, तीसरा हिंदू धर्म, चौथा है मानव धर्म। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सनातन धर्म क्या है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हिंदू धर्म सनातन धर्म है। राजस्थान में सियाहों का पवित्र तीर्थ स्थल यहाँ पर पूछा गया है। पहला तारागढ़, दूसरा अजमेर शरीफ, तीसरा मेहंदीपुर, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर राजस्थान में सियाहों का जो पवित्र स्थल है कौन सा है दोस्तों? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर दूसरा हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा? अजमेर शरीफ, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, बौद्ध चैत्यालयों के भग भग्नावशेष किस स्थान पर मिलते हैं? पहला बेराट जयपुर में, दूसरा आमेर जयपुर में, तीसरे सांगानेर जयपुर में, चौथा सभी जगह। तो दोस्तों बौद्ध चैत्यालयों के जो भग्नावशेष किस स्थान पर मिलते हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा यहाँ पर? बेराट जयपुर में मिलते हैं, जहाँ पर बौद्ध सभ्यता के अवशेष पाए गए हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, सिख धर्म की स्थापना किसने की थी? गुरु नानक देव ने, दूसरा गुरु गोविंद सिंह ने, तीसरा तेग बहादुर जी ने, चौथा है उपयुक्त सभी ने। तो दोस्तों सिख धर्म की स्थापना किसने की थी? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा? पहला हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन आपका, रामानुजाचार्य किसके अनुयायी थे? पहले द्वैतवाद के, दूसरे अद्वैतवाद के, तीसरा वैष्णव धर्म के, चौथा किसी के नहीं। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा रामानुजाचार्य किसके अनुयायी थे? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा वैष्णव धर्म के, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, राज्य के किस जिले में ईसाई धर्मावलंबियों की संख्या सबसे अधिक पाई जाती है? पहले बीकानेर में, दूसरी रणथंभौर में, तीसरी अजमेर में, चौथी जयपुर में। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा किस जिले में ईसाई धर्म वाले लोग सर्वाधिक पाए जाते हैं? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा? तीसरा हो जाएगा, ठीक है, अजमेर में होता है। फारसी धर्म को मानने वाले लोग निम्न में से किस देवता की पूजा करते हैं? पहला सूर्य व अग्नि की, दूसरा विष्णु की, तीसरा इंद्र की, चौथा वरुण की। तो दोस्तों यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फारसी धर्म को मानने वाले लोग किसकी पूजा करते हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा यहाँ पर? इसका हो जाएगा सूर्य व अग्नि की पूजा इनके द्वारा की जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, राजस्थान के किन जिलों में बौद्ध अनुयायियों का संकेंद्रण अधिक है? पहला अलवर में, दूसरा भरतपुर में, तीसरा अजमेर जयपुर में, चौथा है भीलवाड़ा में। तो दोस्तों राजस्थान के किन जिलों में बौद्ध अनुयायियों का संकेंद्रण अधिक है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा कौन सा हो जाएगा?
वो हो जाएगा आपका तीसरा, अजमेर और जयपुर में। अगला क्वेश्चन आपका, दरगाह शरीफ कहाँ पर है? दोस्तों ये जल्दी से आप खुद जानते हो कहाँ पर है, जल्दी से फटाफट आंसर बता दीजिए आप, कौन सा हो जाएगा दरगाह शरीफ कहाँ पर है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका अजमेर में है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है। और उसके अलावा अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ पर है ये भी आपको पता है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का मैं डायरेक्ट बता देता हूँ, ये अजमेर में स्थित है, ठीक है। कृष्ण के बाल रूप की सेवा किस संप्रदाय के लोग करते हैं? पहला वैष्णव संप्रदाय के, दूसरे निम्बार्क संप्रदाय के, तीसरा मुस्लिम संप्रदाय के, चौथा है आपका जैन धर्म के। तो दोस्तों इसका जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप, कृष्ण के बाल रूप की सेवा किस संप्रदाय के लोगों के द्वारा की जाती है? तो वो संप्रदाय के लोगों द्वारा की जाती है, वो आपके वैष्णव संप्रदाय के लोगों के द्वारा की जाती है। इस्लाम धर्म के प्रवर्तक है, पहला है इब्राहिम, दूसरा सुलेमान, तीसरे मोहम्मद शाह, चौथा शेखो बाबा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, इस्लाम धर्म के प्रवर्तक कौन है? तो आपके मोहम्मद साहब इस्लाम धर्म के प्रवर्तक है। कौन है? मोहम्मद साहब है। अगला क्वेश्चन आपका, राजस्थान में धर्म आधारित झगड़ों का औसत कम ही रहा है, इसका आपको प्रमुख कारण बताना है। लोगों की सहिष्णुता प्रवृत्ति, एक दूसरे को धर्म के आदर की भावना, तीसरा विभिन्न धर्मों में कट्टरता से दूरी, चौथा उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर हो जाएगा, आप खुद जानते हैं यहाँ पर सभी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, बौद्ध धर्म का प्रवर्तक किसको माना जाता है? पहला महात्मा बुद्ध को, दूसरा महावीर स्वामी को, तीसरा संत मुनि को, चौथा किसी को नहीं। तो बौद्ध धर्म का प्रवर्तक किसको माना जाता है दोस्तों? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, बौद्ध धर्म का प्रवर्तक माना जाता है आपके महात्मा बुद्ध को माना जाता है। अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पर सुमेलित करना है, ईसाई धर्म की पुस्तक कौन सी है, पारसी धर्म की कौन सी है, हिंदू धर्म की कौन सी है, सिख धर्म की कौन सी है, मुस्लिम धर्म की कौन सी है? तो दोस्तों आप सबको पता है यहाँ पर ईसाई धर्म की बाइबिल है, पारसी धर्म की याद रखना पारसी धर्म का, क्योंकि आपके वो मिलान करने वालों में भी आ सकते हैं, जो कि रीजनिंग में क्वेश्चन आते हैं ना, उसमें इसमें से भिन्न कौन सा है तो उसमें से आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। उसके अलावा हिंदू धर्म का आपके पुराण है, सिख धर्म में आपके गुरु ग्रंथ साहब है, मुस्लिम धर्म में आपके कुरान की, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका पहला वाला हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, पुरुषोत्तम राम को किसका अवतार माना जाता है? पहला है विष्णु का, दूसरा वरुण का, तीसरा सूर्य का, चौथा शिव का। तो दोस्तों यहाँ पर पुरुषोत्तम राम जी को किसका अवतार माना जाता है? जल्दी से आप इसका राइट आंसर दीजिए। तो पुरुषोत्तम राम जी को अवतार माना जाता है, भगवान विष्णु का अवतार माना जाता है। पुराणों की संख्या कितनी है? पहला ऑप्शन आपके अट्ठारह है, दूसरे बाईस, तीसरे सत्रह, चौदह, दस। तो यहाँ पर आपको राइट आंसर देना है, पुराणों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा, पुराणों की संख्या आपका अट्ठारह है, ठीक है।
टेराकोटा ऑफ राजस्थान के लेखक कौन है? Doctor Naveen Haldia, doctor Pramod Kumar, C K Raja, उसके अलावा इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर टेराकोटा ऑफ राजस्थान के लेखक कौन है? तो इसका जल्दी से आपको राइट आंसर देना है। टेराकोटा ऑफ राजस्थान के लेखक कौन है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन हो जाएगा? डॉक्टर प्रमोद कुमार। अगला क्वेश्चन आपका, निम्न में से कौन सा राज्य घराना शिव मत को मानने वाला था? पहला जोधपुर, दूसरा जयपुर। ये मैंने आपको पहले भी बता दिया है दोस्तों कौन सा घराना है जो इसको मानने वाला था। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा यहाँ पर? मेवाड़ उदयपुर है, आपके पहले भी आ चुका है क्वेश्चन। निम्न में से कौन मेवाड़ राजकुल के आराध्य देव माने जाते हैं? पहले एकलिंगेश्वर, दूसरा राधा गोविंद, तीसरा द्वारिकाधीश जी, चौथा है आपके श्रीनाथ जी। तो दोस्तों निम्न में से कौन मेवाड़ राजकुल का आराध्य देव माने जाते हैं? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा माने जाते हैं? पहला माने यहाँ पर एक, एक लिंगेश्वर जी। इसलिए दोस्तों आपको पता है मेवाड़ में कभी भी महाराणा मतलब राजा की उपाधि नहीं लगती है, वहाँ पर ओनली महाराणा प्रताप, महाराणा सांगा ये वाली उपाधि लगती है, क्योंकि वहाँ पर जो राजा माना जाता है वो एक लिंग एक लिंगेश्वर जी को माना जाता है, इस कारण से वहाँ पर राजा की उपाधि नहीं लगती है। ठीक है, इसलिए कोई भी राजा वहाँ पर राजा की उपाधि नहीं लगाता है। ठीक है, और राजस्थान में वैष्णव धर्म का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ पर मिलता है? पहला गोसुंडी लेख में, दूसरा बेराट लेख में, तीसरा पुराणों में, चौथा कहीं नहीं। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका राजस्थान में वैष्णव धर्म का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ पर मिलता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका पहला हो जाएगा गोसुंडी लेख में। किसमें? गोसुंडी लेख में मिलता है। अगला क्वेश्चन आपका, राजस्थान के वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल कौन सा है? पहला नाथद्वारा, दूसरा किशनगढ़, तीसरा कांकरोली, चौथा है यहाँ पर उदयपुर। तो दोस्तों यहाँ पर इसका राइट आंसर देना है आपको, जल्दी से राइट आंसर देता है। राजस्थान के वल्लभ समुदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर पहला आपका राइट आंसर हो जाएगा नाथ द्वारा। ठीक है, श्रीलवाड़ा जिले में जिस समुदाय की पीठ स्थित है वह है पहला है दादू संप्रदाय, दूसरा रामानुज संप्रदाय, तीसरा वल्लभ संप्रदाय, चौथा है आपका निम्बार्क संप्रदाय। तो श्रीलवाड़ा जिले में जो दोस्तों आपको यहाँ पर बताना है श्रीलवाड़ा जिले में जिस संप्रदाय की पीठ स्थित है वो कौन सा है यहाँ पर, उसका जो राइट आंसर हो जाएगा रामानुज संप्रदाय की। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, संत पीपा संत पीपा जी के अनुसार मोक्ष का प्रमुख साधन कौन सा था? पहला मूर्ति पूजा, पहला है मूर्ति पूजा, दूसरा भक्ति, तीसरा तपस्या, चौथा यज्ञ। तो दोस्तों इसका जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप।
संत पीपा के अनुसार जो मोक्ष का प्रमुख साधन था कौन सा था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका तपस्या था, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, वह कौन से lok devta है, वह कौन से lok devta है जिनकी आराधना इसलिए की जाती है क्योंकि उन्होंने गुजरों की गायों को मेवों से छुड़ाने तो अपने जीवन की आहुति दे दी थी? पहला है गोगा जी, दूसरा पापू जी, तीसरा मल्लीनाथ जी, चौथा तेजा जी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, कौन से lok devta है वो? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा? चौथा, तेजा जी, ठीक है, तेजा जी महाराज। अगला क्वेश्चन आपका, जैसलमेर के नरेश कुल देवी के रूप में निम्न में से किस देवी की पूजा की जाती है? पहला करणी माता की, दूसरा नागणची माता की, तीसरी स्वांग्या माता की, चौथा है अन्नपूर्णा माता की। दोस्तों इसका राइट आंसर दीजिए आप, जैसलमेर के नरेश कुल के रूप में निम्न में से किस देवी की पूजा की जाती है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका यहाँ पर तीसरा वाला हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? जैसलमेर के नरेश कुल देवी स्वांग्या देवी, ठीक है, स्वांग्या देवी की पूजा करते हैं वो। अगला क्वेश्चन आपका, ऐसा कौन सा संप्रदाय है जिसमें राम की भक्ति व पूजा कृष्ण की भांति उन्हें रसिक नाम मानते हुए की जाती है? पहला है निम्बार्क संप्रदाय, दूसरा रामानुज संप्रदाय, तीसरा गौड़ीय संप्रदाय, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ऐसा कौन सा संप्रदाय जिसमें राम की भक्ति व पूजा कृष्ण की बातें उन्हें रसिक मानते हुए? जल्दी से राइट आंसर दीजिए दोस्तों आप। दोस्तों तैंतीसवें का इसका जो मतलब इस वाले क्वेश्चन का आपका हो जाएगा तीसरा, गौड़ीय संप्रदाय। कौन सा हो जाएगा? गौड़ीय संप्रदाय। अगला क्वेश्चन आपका, जाम्भोजी द्वारा प्रतिपादित उनतीस नियमों का पालन करने वाला अनुयायी क्या कहलाते हैं? नाथपंथी, नाथपंथी, दूसरा मेव, तीसरा विश्नोई, चौथा है गुज्जर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपके क्या हो जाएगा यहाँ पर विश्नोई हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके, दादू मोक्ष प्राप्ति के लिए आवश्यक समझते थे? पहला संन्यास ग्रहण कर लेना, दूसरा साधना करना, तीसरा है सत्संग, चौथा है गुरु द्वारा मार्गदर्शन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर दीजिए आप। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा गुरु द्वारा मार्गदर्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके, मुंडियार की ख्याति में, मुंडियार की ख्याति में पहला है मारवाड़ के राठौड़ शासकों का वर्णन है, दूसरा है मेवाड़ के सिसोदिया शासकों का वर्णन है, तीसरा आमेर के कछुआ शासकों का वर्णन है, चौथा कोटा के हाड़ा शासकों का वर्णन है। तो मुंडियार की ख्याति में क्या है दोस्तों? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा? पहला, मारवाड़ के राठौड़ शासकों का वर्णन है। किसका वर्णन है? मारवाड़ के राठौड़ शासकों का। अगला क्वेश्चन आपके, विश्नोई संप्रदाय के संस्थापक कौन है? पहले दादू जी, दूसरे जाम्भोजी, तीसरे कबीर जी, चौथे रामचरण जी। तो दोस्तों विश्नोई संप्रदाय के संपादक संस्थापक कौन है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा यहाँ पर दूसरा हो जाएगा, कौन है? जाम्भोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जोधपुर राज परिवार की कुलदेवी है? पहली करणी माता, दूसरी बाण माता, तीसरी नागणची माता, चौथी अन्नपूर्णा माता। तो जोधपुर राज परिवार की कुलदेवी कौन है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा आपका यहाँ पर नागणची माता, ठीक है, नागणची माता। जोधपुर राज परिवार की कुल देवी कौन है? नागणची माता, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर, मेवात की वह जाति, मेवात की वह जाति जिसे बलात् मुसलमान बना दिया गया कहलाती है। पहली गुज्जर, दूसरी यादव, तीसरी जाट, चौथी मेव। तो दोस्तों इसका राइट आंसर दीजिए आप। मेवात अलवर की वह जाति जिसे बलात् मुसलमान बना दिया गया है वह क्या कहलाती है? तो वह आपके मेव कहलाती है, जो कि अलवर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है वो? अलवर में स्थित है, ठीक है। उसके अलावा अगला है आपका लोक देवता गोगा जी का प्रतीक क्या है? पहला सांप, दूसरा शेर, तीसरा त्रिशूल, चौथा स्वास्तिक। तो दोस्तों लोक देवता गोगा जी का प्रतीक क्या है यहाँ पर, इसका राइट आंसर दीजिए आप जल्दी से। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका लोक देवता गोगा जी को प्रतीक है वो है आपके सर्प है यहाँ पर। तेरेपंथी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? पहले रामानंद जी, दूसरे भीकम जी ओसवाल, तीसरे दादू दयाल जी, चौथे वल्लभाचार्य। तो दोस्तों इसका राइट आंसर दीजिए आप। तेरेपंथी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा? दूसरा हो जाएगा यहाँ पर भीकम जी ओसवाल। अगला क्वेश्चन आपका, दादूपंथी संप्रदाय की मुख्य गद्दी किस स्थान पर है? पहली किशनगढ़ में, दूसरी नाथद्वारा में, तीसरी नरेना में, चौथा है कांकरोली में। तो दोस्तों दादूपंथी संप्रदाय की मुख्य गद्दी किस स्थान पर स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कहाँ पर स्थित है वो? वो नरेना में स्थित है। और नरेना कहाँ पर है? आपके जयपुर में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, अग्नि नृत्य का संबंध किस संप्रदाय से है? पहला वल्लभ संप्रदाय से, दूसरा विष्णुई संप्रदाय से, तीसरा गौड़ संप्रदाय से, चौथा है आपके जसनाथी संप्रदाय से। तो दोस्तों अग्नि नृत्य का संबंध किससे है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका जसनाथी संप्रदाय के लोग हैं जो अग्नि नृत्य करते हैं, ठीक है। पीपासर गांव का संबंध आपको यहाँ पर बताना है किससे है आपका? संत जाम्भोजी से, दूसरा संत जसनाथ जी से, तीसरा है धन्ना जी से, चौथा है विश्नोई जी से। तो दोस्तों पीपासर गांव का संबंध किससे है? जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। तो दोस्तों पीपासर गांव का जो संबंध है आपके किससे है? वो आपके संत जाम्भोजी से हैं। अगला क्वेश्चन आपका, चैतन्य महाप्रभु का संबंध किससे है? पहला वैष्णव संप्रदाय से, दूसरा गौड़ीय संप्रदाय का भक्ति मार्ग है, तीसरा निम्बार्क संप्रदाय से, चौथा उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो दोस्तों चैतन्य महाप्रभु का संबंध किससे है? जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। दोस्तों जल्दी से जल्दी राइट आंसर दीजिए आप। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा चैतन्य महाप्रभु का संबंध किससे है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका गौड़ीय संप्रदाय, जो कि भक्ति का मार्ग है। अगला क्वेश्चन आपका, गौरांग प्रभु के अनुयायी अधिकतर है? पहले जयपुर में, दूसरे जोधपुर में, तीसरा बीकानेर में, चौथा अलवर में। तो दोस्तों गौरांग प्रभु के अनुयायी अधिकतर कहाँ पर है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा आपके यहाँ पर पहला हो जाएगा जयपुर में स्थित है।
जसनाथी संप्रदाय के अनुयायी कितने नियमों का पालन करते हैं? पहला छब्बीस का, दूसरे छियालीस का, तीसरा उनतीस का, चौथा यहाँ पर छत्तीस का। तो दोस्तों यहाँ पर जसनाथी संप्रदाय के अनुयायी कितने नियमों का पालन करते हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा? वो जाएगा आपके यहाँ पर छत्तीस नियमों का पालन करते हैं। जस अब देखो जसनाथी संप्रदाय के लोग तो छत्तीस नियमों का पालन करते हैं, बाकी अग्नि नृत्य इसमें संबंधित है। उसके अलावा जो अपने वैष्णोई संप्रदाय के लोग रहते हैं वो उनतीस नियमों का पालन है, जिसकी स्थापना की उनतीस नियमों का पालन करते हैं, जिसकी स्थापना किसने की थी? जाम्भोजी ने की थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका, आर्य समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? पहले स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा, दूसरा स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा, तीसरा स्वामी विरजानंद जी के द्वारा, चौथा उपरोक्त में से किसी ने नहीं। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका, आर्य समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा आपका? पहला, स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा। अगला क्वेश्चन है आपका, आर्य समाज की स्थापना हुई है। आर्य समाज की स्थापना कब हुई है दोस्तों? तो यहाँ पर जो आपका पहला ऑप्शन है आर्य समाज की स्थापना हुई है सन अठारह में, सन अठारह में, तीसरा है सन उन्नीस सौ इकहत्तर में, चौथा है आपका अठारह सौ सत्तर में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप दोस्तों। आर्य समाज की स्थापना कब हुई है? तो आर्य समाज की स्थापना हुई है आपकी कब हुई है? अठारह सौ पिचहत्तर में। वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था आपको पता होगा, जल्दी से आंसर दीजिए आप। तो दोस्तों वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था? तो दोस्तों ये आपको पता है दयानंद सरस्वती ने की थी। वो दयानंद सरस्वती के द्वारा ही आर्य समाज की स्थापना की गई थी और कब की गई थी? अठारह सौ पिचहत्तर में ये की गई थी। अगला आपका, सत्य सब विद्याओं का मूल है, किसने कहा था? आर्य समाज ने, दूसरा सिख समाज ने, तीसरा मुस्लिम समाज ने, चौथा ब्राह्मण समाज ने। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका, सत्य सब विद्याओं का मूल है, किसके द्वारा कहा गया ये? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर आपका आर्य समाज में ऐसा कहा गया है। ठीक है, जयपुर के कछवाहा राजवंश की आराध्य देवी यहाँ पर पूछी गई है। जयपुर के कछवाहा राजवंश की आराध्य देवी कौन है? पहली शीला माता, दूसरा काली देवी, तीसरा चामुंडा देवी, चौथा है आपके जीण माता। तो दोस्तों यहाँ पर जल्दी से आप राइट आंसर दीजिए, जयपुर के कछवाहा राजवंश की आराध्य देवी कौन है? जल्दी से जल्दी राइट आंसर दीजिए आप दोस्तों, फटाफट से दीजिए। तो दोस्तों अब मैं इसका राइट आंसर बता देता हूँ। मैं इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा शीला देवी। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका, बुद्ध की जन्मस्थली है। पहला है कौशाम्बी में, दूसरी रांची में, तीसरा लुम्बिनी में, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों बुद्ध की जन्मस्थली कौन सी है? आप जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका तीसरा हो जाएगा लुम्बिनी। अगला क्वेश्चन आपका, जैन धर्म की वह शाखा जिसके साधु वस्त्र नहीं पहनते हैं बल्कि नंगे रहते हैं, कहाँ पर है ये? कौन सी शाखा है? श्वेतांबर, दिगंबर, उपरोक्त दोनों, चौथा इनमें से कोई नहीं।
तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका दिगंबर। दिगंबर कौन है? दिगंबर मतलब दिशा ही है वस्त्र जिनके, इस वजह से ये वस्त्र नहीं पहनते, ठीक है। निम्न में से कौन जैन धर्म के आचार्य है? पहले पार्श्वनाथ व महावीर, दूसरा भीकमजी ओसवाल, तीसरा मुनि आचार्य, चौथा इनमें से कोई नहीं। जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप इसका। दोस्तों जो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा दोस्तों? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका पहला हो जाएगा पार्श्वनाथ व महावीर जी। कौन सा हो जाएगा? पार्श्वनाथ व महावीर जी, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, अलग पच्चीसी तथा परमनाथ विचार जिस जैसे ग्रंथों के लेखक कौन से संत थे? अलग पच्चीसी तथा परमार्थ विचार कौन से संत के द्वारा लिखा गया है ये? जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका पहला हो जाएगा यहाँ पर चतुर सिंह जी। कौन सा हो जाएगा? चतुर सिंह जी, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, परमहंस मंडली का संबंध किससे है? पहले वैष्णवी संप्रदाय से, दूसरा जसनाथी संप्रदाय से, तीसरा मीरादासी संप्रदाय से, चौथा है आपका इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों परमहंस मंडली का संबंध किससे है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका किससे होगा? वो हो जाएगा आपका जसनाथी संप्रदाय से, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, सिख धर्म के सर्वाधिक अनुयायी है? पहले जयपुर में, दूसरे गंगानगर व हनुमानगढ़ में, तीसरा जोधपुर में, चौथा जोधपुर में। तो दोस्तों सिख धर्म के प्रमुख अनुयायी कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गंगानगर व हनुमानगढ़ में, क्योंकि इनकी सीमा क्या पंजाब से मिलती है, ठीक है। सिख धर्म के यहाँ पर अंतिम गुरु पूछे गए। सिख धर्म के अंतिम गुरु कौन है ये पूछा गया है यहाँ पे। तो दोस्तों आपको राइट आंसर बताना है आपको, सिख धर्म के अंतिम गुरु कौन है? पहले गुरु गोविंद सिंह जी, दूसरे तेग बहादुर जी, तीसरे गुरु गुरु नानक देव जी, चौथा है आपके अर्जुन देव जी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका सिख धर्म के अंतिम गुरु कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन है? पहले गुरु गोविंद जी, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, जसनाथी संप्रदाय के प्रवर्तक श्री जसनाथ जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? पहला यहाँ पर है, पहला है आपके बस्सी जयपुर में, दूसरा शाहपुरा जयपुर में, तीसरा कतरिया बीकानेर में, चौथा है आपके आमेर जयपुर में। जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। जसनाथी संप्रदाय के प्रवर्तक श्री जसनाथ जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर हो जाएगा तीसरा, कतियार बीकानेर में, कतरिया बीकानेर, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, सीमूगढ़ा तथा कोड़ा ग्रंथ का संबंध किससे है? पहला जसनाथ जी से, दूसरा रामानुजाचार्य से, तीसरा शंकराचार्य से, चौथा दादू से। तो दोस्तों जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। सीमूगढ़ा तथा कोड़ा ग्रंथ का संबंध किससे है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा पहला निम्बार्क।
नहीं दोस्तों, किससे हो जाएगा यहाँ पर? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका पहला हो जाएगा पर जसनाथ जी से। राइट आंसर है जसनाथ जी से, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, ऐसा कौन सा संप्रदाय है जिसमें विवाह के अवसर पर फेरा आदि की रस्में नहीं है? पहला निम्बार्क संप्रदाय, दूसरा निरंजनी संप्रदाय, तीसरा विष्णुई संप्रदाय, चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा? जल्दी से आप राइट आंसर दीजिए। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका विष्णुई संप्रदाय है ना, ठीक है। विष्णुई संप्रदाय ऐसा संप्रदाय है जिसमें विवाह का अवसर और फेरा आदि की रस्में नहीं निभाई जाती है। अगला है आपका कनफड़े नाथों का तीर्थ स्थान कौन सा है? पहला भरतहरी, दूसरा आम्बेर माता, तीसरा शाहपुरा, चौथा है बणेश्वर। तो दोस्तों इसका जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कनफड़े नाथों का तीर्थ स्थान कहाँ पर है? भरतहरी। और भरतहरी का मेला कहाँ पर लगता है? ये अलवर में लगता है। और भरतहरी का जो वो मंदिर या जो भी है समाधि कहाँ पर है? वो आपके अलवर में स्थित है, ठीक है। अलवर का जो सरस का अभ्यारण्य है वहाँ पर इनकी समाधि स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, राम स्नेही उपासक है। पहला यहाँ पर भगवान श्री राम के, भगवान श्री राम के, दूसरा निर्गुण निराकार ब्रह्मा के, तीसरा ये लोग मूर्ति पूजक होते हैं, चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा राम स्नेही उपासक है किसके? भगवान श्री राम के। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, राजस्थान में, राजस्थान में राम स्नेही संप्रदाय की मुख्यतः कौन सी शाखा पाई जाती है? पहली सीतल खड़ापा, दूसरी रेण, तीसरी शाहपुरा, चौथा ये सभी। तो दोस्तों राजस्थान में राम स्नेही संप्रदाय की मुख्यतः कौन सी शाखा पाई जाती है? इसका राइट आंसर आपको यहाँ पर देना है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा? ये सभी हो जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, कबीर पंथी संप्रदाय के बारे में आपको यहाँ पर सत्य बताना है। इस पंथ को रामानंद के शिष्य कबीर ने चलाया था। दूसरा, इस पंथ के साधु विवाह नहीं करते हैं। तीसरा है कबीर वाणी इस पंथ का मुख्य ग्रंथ है। चौथा है उपरोक्त सभी यहाँ पर सत्य है। तो दोस्तों कबीर पंथी संप्रदाय के बारे में कौन सा सत्य है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा यहाँ पर? चौथा, उपरोक्त सभी यहाँ पर सत्य है। कबीर पंथी संप्रदाय इसको रामानंद जी के द्वारा चलाया गया था, ठीक है। उसके अलावा इस पंथ के साधु विवाह नहीं करते और कबीर वाणी इस पंथ का मुख्य ग्रंथ है। अगला क्वेश्चन है आपका, दादू दयाल के दो विख्यात शिष्य जिन्होंने विश्व प्रसिद्धि प्राप्त की थी, कौन कौन थे वो? पहले सुंदर जी और रजब जी, दूसरे पाबू और गो, गोगा, तीसरा है आपका लाली और रामसा, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपको बताना है। दादू दयाल के दो विख्यात शिष्य जिन्होंने विशेष प्रसिद्धि प्राप्त की थी, कौन थे वो? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन हो जाएगा? सुंदर जी और रजब जी। पहला ऑप्शन आपका एकदम राइट है, सुंदर जी और रजब जी। खेजड़ी की पूजा की जाती है, पहला है तीज पर, दूसरा गणगौर पर, तीसरा दशहरे पर, चौथा है होली के अवसर पर। तो दोस्तों खेजड़ी की पूजा कब की जाती है? नॉर्मल क्वेश्चन आपको भी पता होगा दोस्तों, तो जल्दी से आप राइट आंसर दीजिए आप इसका। तो दोस्तों खेजड़ी की जो पूजा की जाती है कब की जाती है? वो दशहरे पर की जाती है। अगला क्वेश्चन आपका, राजस्थान के प्रथम भक्ति संत कौन थे? पहले धन्ना जी, दूसरे दादू जी, तीसरा पीपा जी, चौथा कबीर जी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका, राजस्थान के प्रथम संगीत कौन, भक्ति संगीत कौन थे? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा? वो आपका पहला हो जाएगा संत धन्ना जी। अगला क्वेश्चन आपका, दादू जी का स्मारक कहाँ पर है? पहला सांभर जयपुर में, दूसरा आमेर जयपुर में, तीसरे नारायणा जयपुर में, चौथा रानी सती झुंझुनू में। तो दोस्तों दादू जी का स्मारक कहाँ पर है? तो दादू जी का जो स्मारक है कहाँ पर है वो दोस्तों इसका एकदम राइट आंसर हो जाएगा आपका नारायणा कहाँ पर है? नारायणा जयपुर में। निरंजनी संप्रदाय के प्रवर्तक थे पहले जसनाथ जी, दूसरे जाम्भोजी, तीसरे रामचरण जी, चौथे हरिदास जी। तो दोस्तों निरंजनी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। तो दोस्तों निरंजनी संप्रदाय के जो प्रवर्तक थे कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका हरिदास जी। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका, वल्लभ संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? पहला वल्लभाचार्य, दूसरे जसनाथ जी, तीसरे रामानुजाचार्य, चौथा है आपका निम्बार्काचार्य। तो वल्लभ संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? इसका जो राइट आंसर देना है आपको क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा यहाँ पर पहला हो जाएगा वल्लभाचार्य। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, जसनाथी संप्रदाय की मुख्य गद्दी किस स्थान पर है? पहले नाथद्वारा में, दूसरी बीकानेर में, तीसरी नारायणा में, चौथी बांसवाड़ा में। तो दोस्तों जसनाथी संप्रदाय की मुख्य गद्दी किस स्थान पर है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका जसनाथी संप्रदाय की मुख्य गद्दी कहाँ पर है? तो इसका एकदम राइट आंसर हो जाएगा आपका बीकानेर में स्थित है। अगला क्वेश्चन आपका, रामानुज संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? पहला यहाँ पर वल्लभाचार्य, दूसरे जसनाथ जी, तीसरे रामानुजाचार्य, चौथा है आपके गौरांग महाप्रभु। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका रामानुज संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर रामानुजाचार्य। कौन थे? रामानुजाचार्य। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्बार्क संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? पहले वल्लभाचार्य, दूसरे जसनाथ जी, तीसरे रामानुजाचार्य, चौथा आपके निम्बार्काचार्य। तो दोस्तों यहाँ पर आपको राइट आंसर देना है, निम्बार्क संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका यहाँ पर चौथा हो जाएगा निम्बार्काचार्य। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका, कबीरपंथी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? यहाँ पर पूछा गया है कबीर संप्रदाय के पंथी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? पहले कबीर जी, दूसरे जसनाथ जी, तीसरे रामानुजाचार्य, चौथा आपके वल्लभाचार्य। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, कबीर पंथी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो इसका एकदम राइट आंसर हो जाएगा संत कबीर जी, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, दासी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों। पहले कबीर जी, दूसरे मीराबाई, तीसरे रामानुजाचार्य, चौथा आपके जसनाथ जी। तो दासी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, दासी संप्रदाय की थे नहीं ये थी है, तो ये आंसर हो जाएगा आपका मीराबाई, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, शैव संप्रदाय की प्रमुख गद्दी के स्थान पर है? पहली जोधपुर में, दूसरी नारायणा में, तीसरी उदयपुर में, चौथी बांसवाड़ा में। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका, शैव संप्रदाय की जो प्रमुख गद्दी है वो कहाँ पर है? आपकी ये कहाँ पर स्थित है? ये आपके उदयपुर में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, गौड़ीय संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? पहला है आपका दादू दयाल जी, दूसरे जसनाथ जी, तीसरे जाम्भोजी, चौथे गौरांग महाप्रभु। तो दोस्तों यहाँ पर गौड़ीय संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा यहाँ पर ये हो जाएगा आपके गौरांग महाप्रभु। कौन थे? गौरांग महाप्रभु। अगला क्वेश्चन आपके, अगला क्वेश्चन आपके यहाँ पर निम्बार संप्रदाय की प्रमुख गद्दी किस स्थान पर है? पहली किशनगढ़ में, दूसरा गलताजी में, तीसरी नारायणा जयपुर में, चौथी नाथ द्वारा में। तो दोस्तों निम्बार्क समुदाय की जो प्रमुख गद्दी है कहाँ पर स्थित है? ये आपके वो है आपके यहाँ पर पहला इसका ऑप्शन हो जाएगा किशनगढ़ अजमेर में। अगला क्वेश्चन आपके नाथ संप्रदाय की प्रमुख गद्दी किस स्थान पर है? पहला उदयपुर में, दूसरी जोधपुर में, तीसरी नारायणा में, चौथी नाथ द्वारा में। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, नाथ समुदाय की प्रमुख गद्दी कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा आपके यहाँ पर जोधपुर में, ठीक है। रामानुज संप्रदाय की प्रमुख गद्दी किस स्थान पर है? दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले सोल्व करा दिया, पहले देख लेना आप, इसलिए ना हम बाद के क्वेश्चन की ओर चलते हैं यहाँ पर, क्योंकि ये क्वेश्चन मैं आपको पहले ही सोल्व करवा चुका हूँ यहाँ पर, ठीक है। ऊपर की तरफ देख लेना आप, मैं करवा चुका हूँ ये आपको हंड्रेड परसेंट करवा दिया दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर अपन देख लेते हैं, अब ये भी करवा दिया मैंने आपको। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, यहाँ पर आगे चलते हैं, ये मैंने आपको करा दिया, यहाँ से करते हैं दोस्तों, ठीक है। वो क्वेश्चन मैंने आपको सोल्व करवा दिया, आपको देख लेना ऊपर के वीडियो में, ऊपर वाले वीडियो में, ठीक है। अघोरी जो शमशानों में रहते हैं किससे संबंधित है? पहले कपालिक से, दूसरे शिवालिक से, तीसरा है शिव से, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, अघोरी जो शमशानों में रहते हैं किससे संबंधित है वो दोस्तों? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका, जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपके कपालिक से संबंधित है। लाल दासी संप्रदाय के उपदेश किस ग्रंथ में है? पहला है काला कुमार में, दूसरा वाणी वाणी में, तीसरे लालदासी पुराण में, चौथी लाल सागर में। तो दोस्तों लालदासी संप्रदाय के उपदेश किस ग्रंथ में? जल्दी से राइट आंसर दीजिए आप। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वाणी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, परिणामी संप्रदाय के उपदेश संकलित है।
पहला कुलजे स्वरूप में, दूसरे परिणामी आख्यान में, तीसरा परिणामी वाणी में, चौथा है आपके धैर्य शिक्षा में। तो दोस्तों यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, परिणामी संप्रदाय के उपदेश संकलित है, किसमें संकलित है ये? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा आपका यहाँ पर पहला कुलजे स्वरूप में। किसमें? कुलजे स्वरूप में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, यहाँ पर आपको सुमेलित करना है। मनसा माता का मंदिर कहाँ है, लालबाई का मंदिर कहाँ है, परमेश्वरी माता का मंदिर कहाँ है, जोग माया माता का मंदिर कहाँ है और घाटा रानी का मंदिर कहाँ पर है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर सुमेलित आपको यहाँ पर करना है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा यहाँ पर पहला, क्योंकि यहाँ पर सारे सुमेलित है। देखो मनसा देवी माता का मंदिर चूरू में, लालबाई माता का मंदिर कोटा में, परमेश्वरी माता का मंदिर कोयला कोयलायत में, जोगमाया मंदिर का पोल जी की डेरी है, घाटा रानी का मंदिर आपके जहाजपुर में है, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर है, वो क्वेश्चन है आपको यहाँ पर, अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, ये तो आपने कर ही लिया है। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर मस्जिद मकबरों को उनके स्थान से आपको यहाँ पर सुमेलित करना है। तो दोस्तों मैं इसका है ना आपको एकदम राइट आंसर बता देता हूँ, ऐसे ही बता देता हूँ, क्योंकि अकबर की मस्जिद आपके कहाँ पर है, अकबर की मस्जिद आपके आमेर में स्थित है, अलाउद्दीन की मस्जिद आपके जालोर में स्थित है, ईदगाह मस्जिद आपके जयपुर में स्थित है, मेड़ता मस्जिद आपके मेड़ता में स्थित है और गुलाब खां का मकबरा आपके जोधपुर में स्थित है। और दोस्तों मैं ना आपको ये बता दिया, और दोस्तों ना मैं थोड़ी सी बात है ना एक बार lok devta के ऊपर कर लेता हूँ दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसलिए वीडियो को छोड़ना मत दोस्तों, क्योंकि वीडियो के लास्ट तक बने रहिए दोस्तों, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, देखो अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर lok devta के बारे में थोड़ी सी, क्योंकि हमने लोक देवता वाला टॉपिक पढ़ा है तो हम लोक देवता और संत समुदाय की बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर लोक देवता की बात कर लेते हैं। अब लोक देवता में दोस्तों ये पूछा जाता है कि लोक देवता कितने हैं, जो मेनली लोक देवता है, क्योंकि देवता तो बहुत सारे हैं, लेकिन जो हमारे राजस्थान में जो लोक देवता है वो लोक देवता कितने, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर पांच लोक देवता है हमारे, ठीक है। अब लोक देवता किसको कहा जाता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। लोक देवता वो होते हैं दोस्तों जिसको लोक देवता, देखो लोक देवता में आपको लोक देवता कितने हमारे, लोक देवता पांच है, मतलब इनको ही पंचपीर कहा जाता है, पंच पीर कहा जाता है, लोक देवता को ही पंचपीर कहा जाता है। उसके अलावा हम यहाँ पर देख लेते हैं लोक देवता किसको कहा जाता है। लोक देवता कहा जाता है जिनको मतलब मुसलमान और हिंदू दोनों, मुसल मुस्लिम मुसलमान और प्लस हिंदू दोनों जिसकी पूजा करते हैं दोस्तों, उन दोनों को पूछते हैं, उनको ही या तो लोक देवता कहा जाता है या उनको ही पंच पीर कहा जाता है। उसके अलावा इसकी लोक देवताओं को याद करने की मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बता देता हूँ। लोक देवताओं को याद करने की शॉर्ट ट्रिक है दोस्तों, जो पांच लोक देवता हमारी, उसकी शॉर्ट ट्रिक है आपकी गोपा गोपा मेरा, गोपा मेरा है, ठीक है, गोपा मेरा है। ये आपकी शॉर्ट ट्रिक है दोस्तों, गोपा मेरा है। अब गोगा जी, गोप से तो क्या हो जाएगा हमारा, गोपा मेरा है, गो से हो जाएगा आपका गोगा जी हो जाएगा, ठीक है, गो से हो जाएगा आपका गोगा जी हो जाएगा, ठीक है, गोगा जी हो जाएगा। और गोगा जी को ही हम क्या कहते हैं इसको, गोगा जी को ही हम जहार पीर या फिर या तो जहार पीर कहते हैं या फिर इनको ही जिंदा पीर भी इनको कहा जाता है। क्या कहा जाता है, जिंदा पीर इनको कहा जाता है, ठीक है। अब गोपा मेरा है, गो गोपा मेरा है, तो यहाँ पर पा का मतलब आपको बताता हूँ, पापा का पा का मतलब होता है यहाँ पर क्या होता है, पापू जी। क्या होता है, पापू जी। पा का मतलब यहाँ पर पापू जी हो गया, जिनको है ना भालाटो भी कहा जाता है, भालाटो, भालाटो भी इनको कहा जाता है, ठीक है। पापू जी का दूसरा नाम है ये, या इनका उपनाम आप देख सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों अब गोपा, गोपा हो गया हमारा, गोपा मेरा है, दो लोक देवता तो हो गए, गोपा मेरा है, क्या है, गोपा मेरा, मेरा, यहाँ पर मेरा है। अब देखो मे से क्या हो जाएगा आपका, मे से हो जाएगा आपका मेहाजी हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका, मे से मेहाजी हो जाएगा आपका, मेहाजी, जिनको क्या कहा जाता है, मेहाजी को आपके उज्ज्वल क्षत्रिय भी इनको कहा जाता है, उज्ज्वल क्षत्रिय भी इनको कहा जाता है। दोस्तों आप नोट कर लेना, मेहाजी को ही उज्ज्वल क्षत्रिय भी कहा जाता है। उसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इनको उज्ज्वल क्षत्रिय भी कहा जाता है। उसके अलावा जो गोपा मेरा, मेरा, यहाँ पर रा का मतलब क्या है, रा का मतलब हो गया आपका यहाँ पर रामदेव जी, रामदेव जी हो गया, ठीक है। रामदेव जी को आपके यहाँ पर रामसा पीर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इनको, रामसा पीर भी कहा जाता है, या फिर इनको पीरों का पीर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है इनको, पीरों का पीर भी कहा जाता है। उसके अलावा दोस्तों अब जो हमारा गोपा मेरा है, यहाँ पर हमारा गोपा हो गया, ठीक है, गोपा मेरा है, ठीक है। गो से तो अपने गोगा जी हो गए, पा से अपने पापू जी हो गए, मे से मेहा जी हो गए, रा से हमारे रामदेव जी हो गए। अब बचे कौन से, है बचा है, तो ऐसे क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ से हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, जो हो जाएगा हमारा हड़बूजी हो जाएगा, ठीक है। हड़बूजी थे, इनको ही शकुन शास्त्री भी हड़बूजी को कहा जाता है। क्या कहा जाता है, शकुन शास्त्री भी हड़बूजी को ही कहा जाता है। उसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पर थोड़ी बात हम यहाँ पर कर लेते हैं। देखो अब जैसे कि अपने अब यहाँ पर गो गोगा जी है, गोगा जी है। अब दोस्तों इनमें से जो गोगा जी है, अब गोगा जी में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गोगा जी में ये पूछ लिया जाता है गोगा जी का प्रतीक चिन्ह क्या है। तो दोस्तों ये चीज़ आपको बहुत जाननी, जानना जरूरी है। गोगा जी, इनका गोगा जी का जो प्रतीक चिन्ह है वो आपके सर पे क्या है, आपके गोगा जी का प्रतीक सिर सर पे। उसके अलावा गोगा जी का जो वृक्ष स्थान पूछ लिया जाता है तो इनका जो वृक्ष होता है वो खेचड़ी होता है। लगभग सभी लोग देवी देवताओं का खेचड़ी होता है, लेकिन बहुत सारों का अलग भी होता है। और इनका जो गोगा जी का जो वाहन होता है, वाहन क्या होता है इनका, नीली घोड़ी होती है। गोगा जी का वाहन क्या होता है आपका, नीली घोड़ी होती है। उसके अलावा यहाँ पर गोगा जी की अगर ध्वजा पूछ ली जाए, गोगा जी की ध्वजा पूछ ली जाए तो गोगा जी की ध्वजा क्या होती है आपके, सफ़ेद कलर की होती है। क्या होती है आपके, गोगा जी की जो होती है सफ़ेद कलर की होती है। उसके अलावा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है दोस्तों, जो गोगा जी की जो पूजा करते हैं, गोगा जी की पूजा कौन करता है, इनका जो पुजारी रहता है, गोगा जी का जो पुजारी रहता है, गोगा जी महाराज की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, गोगा जी का पुजारी रहता है ये मुसलमान जाति का होता है। कौन होता है, मुसलमान जाति का होता है, ठीक है। और इसको है ना चायल भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, इसको चायल भी कहा जाता है।
इनको कायम खानी कौन करते हैं गोगा जी की पूजा? जो कायम खानी मुसलमान रहता है उनके द्वारा इनकी पूजा की जाती है, ठीक है। और उसके अलावा और दोस्तों मैं आपको और भी बता देता हूँ यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको यहाँ पर पूरी बता देता हूँ। जैसे अब हम यहाँ पर कर लेते हैं, हम यहाँ पर बाबा रामदेव जी की बात कर लेते हैं, बाबा रामदेव जी की बात कर लेते हैं, क्योंकि रामदेव जी के भी क्वेश्चन यहाँ पर बहुत बार पूछे जाते हैं। बाबा रामदेव जी का जन्म कहाँ पर हुआ था, सबसे पहले तो ये बात कर लेते हैं। बाबा रामदेव का जो जन्म हुआ था आपका हुआ था उंडू गांव काश्मीर, काश्मीर बाड़मेर में हुआ था। उंडू गांव काश्मीर बाड़मेर में इनका जन्म हुआ था। उसके अलावा जो है ना इनके जो अपने रामदेव जी है ना, रामदेव जी जो अगर सबसे लंबा गीत लोक देवताओं में सबसे सबसे लंबा गीत देवी देवताओं में सबसे सबसे लंबा गीत पूछे जाए, अगर, अगर सबसे लंबा गीत अगर आपसे पूछा जाए सबसे लंबा गीत कौन सा है, किसमें? लोक देवताओं में। लोक देवता मैं बोल रहा हूँ यहाँ पर लोक देवता, लोक देवताओं में अगर आपके सबसे लंबा गीत पूछा जाए तो वो रामदेव जी का है, ठीक है। लेकिन अगर लोक देवी में से अगर आपके पूछ लिया जाए कि लोक देवों में से सबसे लंबा गीत कौन सा है, लोक देवियों में से सबसे लंबा गीत कौन सा है, तो लोक देवियों में से जो सबसे लंबा गीत है आपके जीण माता का गीत है। किसका है? जीण माता का। अगर ऐसे पूछ लिया जाए क्वेश्चन कि लोक देवी, लोक देवियों और लोक देवताओं में सबसे लंबा गीत कौन है, तो इसका राइट आंसर भी हो जाएगा आपका जीण माता, ठीक है दोस्तों। ओनली लोक देवताओं में तो आपके हो जाएगा बाबा रामदेव जी का, ठीक है। उसके अलावा कर लेते हैं हम रामदेवरा। रामदेव जी के जो मंदिर है वो कहाँ पर? रामदेवरा में है। रामदेवरा कहाँ पर है? आपके रूणीचा जैसलमेर में। इनका जो दूसरा मंदिर है आपके खंडियावास नागौर में भी है। उसके अलावा दोस्तों इनके जो गुरुजी थे ना, गुरुजी भी बात कर लेते हैं हम। इनके जो गुरुजी थे, इनके जो गुरु थे मतलब रामदेव जी के गुरुजी की बात कर रहे हैं हम, तो गुरु थे इनके कौन थे? बालकनाथ जी। कौन थे इनके? बालकनाथ जी थे, ठीक है। और दोस्तों और देवी देवता के बारे में और इसके अलावा अब हमने इनके प्रतीक चिन्ह की बात कर लेते हैं। हम बाबा रामदेव जी की बात कर रहे हैं। बाबा रामदेव जी का जो प्रतीक चिन्ह था, प्रतीक चिन्ह क्या है इनके? पगलिया। बाबा रामदेव जी का प्रतीक चिन्ह क्या है? पगलिया, ठीक है। उसके अलावा इनकी ध्वजा, इनकी जो ध्वजा रहती है, ध्वजा रहती है, इनकी ध्वजा रहती है, उसको क्या कहा जाता है? उसको नेजा कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? नेजा कहा जाता है, जो कि बाबा रामदेव जी के बारे में बात कर रहे हैं। कितने कलर की होती है आपके? पंचरंगा कलर की होती है। कितने कलर की होती है? पंचरंगा कलर की होती है। उसके अलावा बाबा रामदेव जी का जो वाहन होता है, देखो अब देखो दोस्तों बात है अपने गोगा जी का जो वाहन है, गोगा जी का वाहन कौन है? नीली घोड़ी है। लेकिन हम यहाँ पर बात कर रहे हैं बाबा रामदेव जी की। किसकी बात कर रहे हैं? बाबा रामदेव जी की। तो बाबा रामदेव जी का अगर वाहन पूछा जाए ना, इनका वाहन कौन है, तो इनका तो है नीला घोड़ा। कौन है? नीला घोड़ा है, ठीक है।
जबकि अपने गोगा जी का कौन था? नीली घोड़ी। गोगा जी का तो नीली घोड़ी है, लेकिन रामदेव जी का कौन है? नीला घोड़ा, ठीक है। और उसके अलावा इनका जो गीत है, गीत होता है इनका जो होता है ब्यावला होता है। क्या होता है इनका गीत होता है आपके ब्यावला होता है, ठीक है। और रामदेव जी की पूजा कौन करता है? रामदेव जी की पूजा जो करता है ना, रामदेव जी का जो पुजारी होता है। अब मैंने आपको गोगा जी का बताया था, गोगा जी, गोगा जी की पूजा तो कौन करता है? कायस्थानी मुकदमा, कायस्थानी मुसलमान करते हैं, जिनको चाइल्ड भी कहा जाता है। लेकिन हम यहाँ पर रामदेव जी की बात कर रहे हैं, तो रामदेव जी की जो पूजा करते हैं ना दोस्तों, कौन करते हैं? रामदेव जी की पूजा करते हैं आपके, इनके जो पुजारी होते हैं कौन होते हैं? इनके जो पुजारी होते हैं आपके मेघवाल जाति के लोग होते हैं। कौन होते हैं? मेघवाल जाति के पुजारी होते हैं, जिनको कहा जाता है, जिनको आपके रिखिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रिखिया कहा जाता है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर बाबा रामदेव जी की अग्नि अगर पत्नी का नाम पूछ लिया जाए तो कौन थे? नेतल दे। कौन थी इनकी पत्नी का नाम? नेतल दे थी। उसके अलावा इनके पिताजी कौन थे? बाबा रामदेव जी के पिताजी थे आपके अजमाल जी थे, अजमाल जी थे और माता जी इनकी मीणा दे थे, ठीक है। और उसके अलावा मैं आपको पांचों lok devta का थोड़ा थोड़ा यहाँ पर बता देता हूँ। उसके अलावा हम यहाँ पर बात कर लेते हैं पापू जी, पापू जी राठौड़ की बात कर लेते हैं ना, पापू जी की बात कर लेते हैं। तो थोड़ी सी बात पापू जी की कर लेते हैं। तो दोस्तों पापू जी का जो जन्म हुआ था आपके कहाँ पर हुआ था? जूना खेड़ा गांव में हुआ था। कहाँ हुआ था? जूना खेड़ा गांव बाड़मेर में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। उसके अलावा पापू जी की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर। और उसके अलावा इनका जन्म जूना खेड़ा बाड़मेर में हुआ था, है ना। और उसके अलावा यहाँ पर पापू जी में सबसे लोकप्रिय देवता, अगर राजस्थान के सबसे लोकप्रिय देवता अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए ना, तो सबसे लोकप्रिय देवता माने जाते हैं पापू जी माने जाते हैं। कौन से माने जाते हैं? पापू जी माने जाते हैं। उसके अलावा पापू जी की बात कर रहे हैं, सबसे लोकप्रिय, देखो सबसे इम्पोर्टेंट बात है दोस्तों, यहाँ पर ये चीज़ गौर करने की बात है, क्योंकि नॉर्मल क्वेश्चन तो हर कोई कर देता है, लेकिन यहाँ पर बात आ रही है हमारे सबसे लोकप्रिय देवता की, तो लोकप्रिय देवता तो हमारे हो गए यहाँ पर पापू जी हो गए, ठीक है। और उसके अलावा अब यहाँ पर बात कर रहे हैं हम सबसे लोकप्रिय देवी, लोकप्रिय देवी, अगर लोकप्रिय देवी की पूछी जाए दोस्तों तो हमारी जो सबसे लोकप्रिय देवी है वो है शीतला माता। कौन है? शीतला माता। और इनका मंदिर कहाँ पर है? शीतला माता का मंदिर कहाँ पर है दोस्तों? शीतला माता का मंदिर में आपको यहाँ पर शीतला माता के बारे में भी हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं, जब इनका टॉपिक छेड़ दिया है दोस्तों। तो शीतला माता का जो मंदिर है दोस्तों, हम पापू जी की बात कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर लोकप्रिय देवी की बात आ गई, शीतला माता जी की बात आ गई, तो थोड़ी शीतला माता की बात कर लेते हैं हम। देखो राजस्थान की शीतला माता ना एकमात्र ऐसी देवी जिनकी क्या खंडित मूर्ति की पूजा की जाती है। किसकी पूजा की जाती है? खंडित मूर्ति की पूजा की जाती है। और राजस्थान की ये सबसे लोकप्रिय देवी मानी जाती है। और अगर शीतला माता है, इनके उपनाम पूछा जाए, शीतला माता का अगर आपसे उपनाम पूछ लिया जाए तो इनको चेचक की देवी भी कहा जाता है। क्योंकि देखो दोस्तों आपको पता है एग्जाम का स्टैंडर्ड या पैटर्न कितना हाई लेवल का हो गया। शीतला माता तो सबको पता है, ये बच्चा बच्चा कर देगा कि शीतला माता क्या है। लेकिन दोस्तों अगर इनके ही उपनाम के रूप में पूछ लिया जाए कि चेचक की देवी किसको कहा जाता है, बच्चों की सुरक्षितता कौन सी माता को कहा जाता है, इनका मंदिर कहाँ है, सेंदल माता किसको कहा जाता है, सेंदल माता किसको कहा जाता है, महामाया या महामयी माता किसको कहा जाता है, ये यहाँ पर पूछ लिया जाए तो दोस्तों शीतला माता का ही उपनाम है। क्या क्या? चेचक की देवी, बच्चों की सुरक्षितता, सेंदल माता और महामाया माता, ठीक है। और दोस्तों है ना, बांझ स्त्रियाँ रहती है ना, बांझ स्त्रियाँ, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम पूछ लिया जाता है कि बांझ स्त्रियाँ संतान प्राप्ति हेतु किसकी पूजा करती है। तो दोस्तों बांझ स्त्री रहती है संतान प्राप्ति के लिए किसकी पूजा करती है, वो शीतला माता की पूजा करती है। किसकी करती है? शीतला माता की पूजा करती है। उसके अलावा जो दोस्तों शीतला माता का जो वाहन होता है क्या होता है, इनका जो वाहन होता है वो गधा होता है, ठीक है। इनका जो पुजारी होता है शीतला माता का कौन होता है? कुमार जाति का होता है, कुमार जाति का पुजारी होता है। अगर शीतला माता का जो प्रतीक पूछा जाए तो शीतला माता का जो प्रतीक होता है दीपक, और उसके अलावा मिट्टी के बर्तन उसके होते हैं, दीपक और मिट्टी के बर्तन। उसके अलावा यहाँ पर पूछ लिया जाए कि शीतला माता का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ पर है, मैंने बता दिया आपको शीतला माता का जो प्रसिद्ध मंदिर है कहाँ पर है, ये चाकसू, चाकसू कहाँ पर है, ये जयपुर में स्थित है, ठीक है। और उसके अलावा जो इनका मंदिर है कहाँ पर है, इनके मंदिर को किसके द्वारा, शीतला माता के मंदिर को किसके द्वारा बताया गया था, शीतला माता के मंदिर को माधो सिंह फर्स्ट के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। और ये कहाँ पर है, सील की डोंगरी पर है, ठीक है। और उसके अलावा यह राजस्थान का एकमात्र ऐसा मंदिर जहाँ पर किसी मूर्ति की नहीं अपितु बड़ी बड़ी पिंडियों की पूजा की जाती है। ये एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि बड़ी बड़ी पिंडियों की पूजा कहाँ पर की जाती है, तो दोस्तों बड़ी बड़ी पिंडियों की पूजा शीतला माता की की जाती है, यहाँ पर मूर्ति नहीं है। और उसके अलावा दोस्तों ये एकमात्र ऐसी देवी जिनकी बड़ी बड़ी पिंडियों की पूजा की जाती है। इसके मंदिर में बोडरी माता का भी मंदिर है, शीतला माता मंदिर है, यहाँ पर बोडरी माता का भी मंदिर है। शीतला माता को किसका भोग लगाया जाता है दोस्तों, तो शीतला माता को आपको ठंडी छाछ और राबड़ी का भोग शीतला माता को लगाया जाता है, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों मैंने आपको देखो शीतला माता पूरी पढ़ा दी। अब हम यहाँ पर बात कर रहे थे पापू जी की, ठीक है। तो पापू जी की बात कर रहे थे हम, पापू जी का हमारा टॉपिक खत्म हो गया दोस्तों। पापू जी में हमने जो बताया आपको सबसे लोकप्रिय देवता पापू जी है। उसके अलावा दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, अब हड़बू जी की बात कर लेते हैं, थोड़ी सी बात हम हड़बू जी की कर लेते हैं क्योंकि हम यहाँ पर पांचों पीरों की बात कर रहे हैं हम दोस्तों, तो थोड़ी सी हम यहाँ पर हड़बू जी की भी बात कर लेते हैं, ठीक है दोस्तों। हड़बू जी, हड़बू जी का जन्म अगर स्थान आपको पूछा जाए, हड़बू जी का जन्म स्थान पूछा जाए तो कहाँ पर है, इनका जो जन्म स्थान था भुंडेल, भुंडेल कहाँ पर है, नागौर में स्थित है, ठीक है। भुंडेल, भुंडेल नागौर में स्थित है। इनके जो इसके अलावा इनको क्या कहा जाता है, मैंने बता दिया आपको, इनको शकुन शास्त्री भी कहा जाता है। और इनके देखो अब ये ना हड़बू जी के साथ एक खास बात क्या है, हड़बू जी की जो खास बात वो है कि इनकी मूर्ति की पूजा नहीं की जाती है, इनकी मूर्ति की जगह बैलगाड़ी की पूजा की जाती है। किसकी की जाती है? बैलगाड़ी की पूजा की जाती है, ठीक है। और उस बैलगाड़ी को क्या कहा जाता है? बैलगाड़ी को वाहन सिया कहा जाता है, सिया कहा जाता है। को क्या कहा जाता है? सिया कहा जाता है, ठीक है। अब थोड़ी सी बात हम मांगलिया जी की कर लेते हैं, मांगलिया जी की, ठीक है। मांगलिया का जन्म, मांगलिया जी का अगर जन्म पूछा जाए तो कहाँ पर है? जोधपुर में, ठीक है। मेहाजी और हड़बूजी तीनों कामड़िया पंथ से जुड़े हुए थे। मेहाजी हड़बूजी तीनों कामड़िया पंथ से जुड़े हुए थे। उसके अलावा मेहाजी का जो घोड़ा था उसको किरण काबरा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मेहाजी का जो घोड़ा था उसको क्या कहा जाता है? किरण काबड़ा कहा जाता है, ठीक है। और उसके अलावा जो इनके मंदिर की पूजा करते हैं, इनके मंदिर की पूजा कौन करते हैं? राजपूत जाति के या भोपा जाति, राजपूत प्लस भोपा जाति के लोग इनकी पूजा करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यही अब अब दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरे क्वेश्चन सोल्व करा दिए और थोड़े थोड़े हमने यहाँ पर लोक देवता की भी बात कर ली। दोस्तों अगर वीडियो सही लगे तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।